नमस्कार दोस्तों, Tricky Educational Academy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम किसी चालक पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो उसके तारों चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। जिसको ज्ञात करने के लिए हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के फिजिक्स के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो वीडियो को आपको शुरू से लास्ट तक देखना है, यह आपके पूरे समझ में आ जाएगा। और जो बच्चे चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो के नीचे दी गई लाल कलर की बटन को दबा दें, बगल की बेल आइकन घंटी भी बजा दें, जिससे ऐसी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। शुरू करते हैं। जब किसी चालक पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के द्वारा हम आज ज्ञात करेंगे। इसमें बेसिक तौर पर आपको बता दिया जाए कि ये जो हम हाथ लेते हैं इसमें ये अंगूठा है और ये वाली उंगली इसको तर्जनी बोलते हैं और ये वाली उंगली को हम धारा की दिशा बोलते हैं। इसमें बाएं हाथ का अंगूठा, तर्जनी तथा मध्यमा को इस प्रकार फैलाते हैं कि ये तीनों परस्पर लंबवत रहें। अब जब तीनों को लंबवत रखेंगे तो तर्जनी क्षेत्र की दिशा बल की दिशा, यानी जो तर्जनी है ये वाली, ये क्षेत्र की दिशा प्रदर्शित करेगी और ये जो मध्यमा है, मध्यमा जो है धारा की दिशा प्रदर्शित करेगा। तो अंगूठा चालक पर लगने वाले बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। तो जब ये क्षेत्र की दिशा प्रदर्शित करेगी तर्जनी और ये जो है मध्यमा धारा की दिशा प्रदर्शित करेगा तो अंगूठा बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। यही क्या है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम है। तो आशा करता हूँ आपकी वीडियो समझ में आ गई होगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो पाने के लिए। कोई सुझाव कमेंट दें। जय हिंद।